नमस्कार, आप देख रहे हैं the pk times और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। रेगिस्तान को समुद्र बना दिया, सड़कों को नदियां और गांवों को तालाब। वाहरे सरकार, जो कोई ना कर पाया वो सिस्टम ने कर दिया। मानो सिस्टम को पता था कि इस बार बारिश झूम कर आएगी, इसीलिए सिस्टम ने सड़कों को पहले ही खोद दिया ताकि बारिश में सब पानी पानी हो जाए और झक मारकर लोगों को पानी के बीच में रहना पड़े। तस्वीरें देखी, ये रेगिस्तान की बाड़मेर की तस्वीरें। सड़कों के चौड़ाईकरण का काम शुरू हुआ और फिर खत्म करना भूल गए। नेशनल हाईवे से चार किलोमीटर तक शिवकर जाने वाली रोड पानी में डूबी है। पानी में डूबी सड़क में इतने गड्ढे हैं कि आम आदमी अपनी जान की जिम्मेदारी खुद ले। सड़क से होते हुए पानी घरों में घुस जाता है।
सर क्या माहौल है यहाँ पे?
माहौल बहुत खराब है, तीन चार घंटे से बारिश हो रही है। बाकी स्कूलों की है, सब सब बच्चे और राहगीरों के लिए रास्ता यही नहीं बिल्कुल। ये
सर पता है जब यहाँ पे कोई बाड़मेर में नेता वगैरह आता है तो रातों रात सड़कें बना दी जाती है, लेकिन जनता की आवाज क्यों नहीं सुनी जाती, इसका क्या कारण है?
अरे नेता साठ महीने से आते हैं, उनकी पेशी साठ महीने में होती है, पहले आते ही नहीं है, नेता है ही नहीं, क्या है नेता?
पता है आपको बाड़मेर में कुछ दिन पहले राज्यपाल आए थे, तब रातों रात सड़कें बाड़मेर में बना दी गई थी, जहाँ जहाँ उनका दौरा था वहाँ बन गई थी, लेकिन जनता की आवाज क्यों नहीं सुन जाती?
अरे राज्यपाल जनता के पास आया ही नहीं, इसलिए बने ही नहीं। और जनता के पास राज्यपाल आता तो सभी रोडें बन जाती।
नहीं, बाड़मेर में जहाँ जहाँ से राज्यपाल गुजरे थे ना, वहां पर एक रातों रात सड़कें बना दी गई थी।
वो लिपन भी कर देते हैं एक रात में कि भाई यहाँ से ये गुजरेगी, यहाँ से।
हाँ तो, तो जनता की आवाज क्यों नहीं सुनी जाती है, इसका क्या कारण है?
ये जनता है नहीं, अनपढ़ है, वोट के लिए देती है, बाद में उसको जनता का साठ महीने के बाद में कोई जनता का काम ही नहीं है।
कुछ सालों से ये बहुत भयंकर समस्या बन चुकी है। नगर परिषद में पिछले साल लगभग सबसे राजस्थान में सबसे टॉप था राजस्व कमाने में। आज ऐसी हालत है कि नगर पालिका के खाते में पांच लाख रुपए भी नहीं है। सब अधिकारियों ने पैसे डकार गए, विकास एकदम पूरी तरह से चौपट हो चुका है।
पता है जब यहाँ पे ये रोड चौड़ाईकरण का काम मतलब शुरू हुआ था तो रातों रात ये लोगों के घर तोड़कर बेदखल कर दिया गया था, लेकिन सड़क बनाने में इतनी देरी क्यों हो रही है?
वो उसका राजनीति थी पूरी। चोरी करने के बाद में कोई काम किया गया नहीं, आधा अधूरा काम करके छोड़ दिया गया और काफी सारे लोगों को परेशानी हुई।
तो इसके लिए आप आपने कभी धरना वगैरह देखी या किसी प्रशासन से बात करी है क्या इसके मामले में?
अब नेक्स्ट टाइम पूरा प्लान है कि एक मतलब लोगों को एकत्र किया जाए, सरकार के खिलाफ रोष व्यक्त किया जाए पूरा प्लानिंग है। यहाँ एक बहुत बड़ा नाला है जो यहाँ से आधा अधूरा बीच में छोड़ दिया गया, उसका सब पानी का सब यही यहाँ से फ्लो होता है। तो आगे सेवकर का बहुत बुरी हालत है पूरे गांव की, बहुत बुरी हालत।
सर इसका इसका आप जिम्मेदार किसको मानते हो?
ये सबसे जिम्मेदार है नगर पालिका के अधिकारी, क्योंकि इस रोड चौड़ीकरण के बाद में इतना बजट आ चुका था कि पिछले साल में नौ करोड़ रुपए से ज़्यादा अकाउंट में थे, आज पाँच लाख रुपए अकाउंट में नहीं है, जैसा हमने न्यूज़ पेपर में पढ़ा था। सबसे जिम्मेदार है नगर पालिका के आयुक्त, उसके बाद में है मंत्री, जो बीजेपी की सरकार आने के बाद पूरी तरह से चौपट हो चुकी है।
बाड़मेर के शिवकर रोड पे ब्रिज नगर में लोगों के घरों में घरों के अंदर तक पानी घुस चुका है। उनसे हम उनके हालात जानेंगे और पूछेंगे कि क्या हाल हालात बने हुए हैं और कहाँ तक पानी घुसा है और क्या समस्या आ रही है। क्या नाम है आपका?
महेंद्र।
ये कल से बारिश चालू है, यहाँ पूरा घर के आगे तक पानी घुसा हुआ है, ये क्या समस्या हो रही है इससे और क्या क्या कहना चाहोगे आप?
समस्या सर कुछ नहीं है, सीधा बाजार का पानी आ रहा है और आगे जाने का रास्ता है नहीं, जो पानी यहीं पे इकट्ठा हो रहा है लगभग पाँच पाँच छः छः फीट।
ये हर बारिश में हर बारिश में आता है या इसी साल होता है?
हर साल यही हर साल यही हाल है, हर, हर साल यही हाल है।
यही साल हर साल में। तो फिर आप प्रशासन से या किसी से ऐसी कोई मांग नहीं करी कि आगे पानी की निकासी हो या ऐसा कुछ?
कई बार मांग की है, कल फोन भी किया था आपदा प्रबंधक को, पर कुछ नहीं हुआ।
कोई नहीं आया यहाँ पे, कोई मौके पर आया भी नहीं।
नहीं, कोई नहीं आया। उन्होंने बोला कि कंप्लेन करते हैं आगे, मेरे को नहीं लगता कि आगे कंप्लेन की थी उन्होंने।
या हर बार का हर बार बारिश।
हर बार यही।
देखो यहाँ के हालात हम देख रहे हैं कि घर के आगे ही इनके पूरा ऐसे तालाब बना हुआ है, घर के बच्चे बुजुर्ग।
अरे अभी तो पानी बहुत कम हुआ है, अभी तो बहुत कम हुआ पानी का। आप देख लो ना, ये जो निशान पड़े है ना कल का पानी का, यहाँ तक पानी चढ़ा था।
हाँ हाँ हाँ।
और ये मेरी टैक्सी ये भी पूरी खराब हुई पड़ी है पानी में, दोनों ही। धंधा बंद हो गया है, घर पे बैठे हैं।
ये मतलब आपके यहाँ सरपंच लगता है या पार्षद लगता है, कौन लगता है यहाँ पे?
सरपंच लगता है
सरपंच लगता है ना, बाड़मेर ग्रामीण में आते हैं।
ग्रामीण सरपंच है।
तो फिर वो सरपंच से आप कभी बात और शिकायत करी कुछ?
सरपंच से अब शिकायत कर, सरपंच खुद डूबा पड़ा बलदेव नगर में,
किसी का कोई ध्यान नहीं देता।
किसी को कुछ ध्यान नहीं है।
तो फिर विधायक से या कुछ ऐसे मांग तो की होगी ना लोगों नुमाइंदे ने।
मैं अकेला दौड़ूंगा तो क्या होगा आपको, वे सब
ये अकेला नहीं, ये शिवकर रोड पे तो सारों की समस्या है।
सालों की समस्या।
अगर ये सब मिलके कोई ऐसा धरना प्रदर्शन करे या ऐसा कुछ हुआ कुछ?
ऐसा अभी तो कुछ नहीं हुआ।
हाँ, फिर
अभी कल से बात करेंगे, सोचते कलेक्टर साहब के आगे धरना देते हैं,
ये अपने अभी बाड़मेर में प्रियंका चौधरी विधायक है और उनका कार्यालय भी इसी रोड पे था जब उनके इलेक्शन थे, तब तक तो वहाँ मतलब वो सेंट पॉल स्कूल तक रोड एकदम कंप्लीट बना दी थी और उसके बाद न तो उनका कोई ध्यान देता है ना तो ग्रामीण क्यों नहीं उनके सामने जाके ये मांग रखते हैं कि भाई ये सब मामला है, इतना सारा गंभीर मामला, फिर भी क्यों नहीं जाते?
सही थी। अब विधायक जी को खुद को अगर देखना चाहिए ना कि भाई
ग्रामीण ये आप समस्या लेके जाओगे तब उनको पता चलेगा, है तो वो तो अपने बंगले में आराम से बैठे
वीडियो जरा वीडियो अगर सोशल मीडिया पर देखते तो वही है ना वीडियो
ऐसे तो बाड़मेर के हर जगह ये हालत है, लेकिन जब ग्रामीण खुद सजग होके जाएंगे या करेंगे कुछ ऐसा तभी होगा मामला शांत।
देखते आ जाते हैं विधायक जी के पास, क्या करते हैं वो।
इनका कहना है कि न तो कोई विधायक ध्यान देता है, न यहाँ के कोई सरपंच वगैरह, न कोई प्रशासन वगैरह ध्यान देता है। कल इन्होंने आपदा प्रबंधक को कॉल भी किया था, लेकिन घर डूब जाने के बाद भी न तो कोई आपदा प्रबंधन वाले आए, ना कोई प्रशासन ने ध्यान दिया। अब घर के हालात ये हो चुके हैं कि छोटे बच्चों का हर टाइम ख्याल रखना।
समस्या ये है, यहाँ पढ़ने वाले बच्चे और आने वाले रहवासी या लोग गुजरने वाले लोग सब परेशान है। रोड बहुत टूटी हुई है। नगर पालिका को काफ़ी बार बोला है, पी डब्ल्यू डी वालों को बोला है, धरना प्रदर्शन किया, कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
हालात हैं यहाँ के बाड़मेर।
यहाँ के ब्रजनगर फर्स्ट रोड पे राधा कृष्ण मंदिर के पास है। मैं कम से कम यहाँ से दस साल यहाँ रह रहा हूँ। उससे पहले भी पानी यहाँ कई बार नुकसान कर चुका है, घरों में पानी घुस चुका है, लोग परेशान हैं और बाहर निकलना भी मुश्किल है। मैं सड़क पे भी जाना लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है। अभी गाड़ियाँ है, कोई सामान लाना, कोई घरेलू सामान ला भी नहीं सकते क्योंकि पानी बहुत चल रहा है, घरों के अंदर घुस गया है, कई मकान भी गिर गए, दीवारें भी टूट चुकी है, ऐसी हालत हो चुकी है। लोग
सर इसका क्या कारण है, दस सालों से इसका समाधान क्यों नहीं हो रहा है?
समाधान कई बार सरकार को अवगत कराया जा चुका है, फिर भी अभी तक सरकार इस ओर ध्यान नहीं दे रही। ये
पता है दस साल में तो अभी सरकार भी बदल चुकी है, पहले कांग्रेस की सरकार थी, अब भाजपा सरकार आ गई।
वही सरकार है, वही स्थिति, भले कोई भी आए, कोई सरकार की यानी इसके अंदर है वो कोई रुचि नहीं ले रही। यानी अम्बेडकर सर्किल से चौहटन चौराहे से वहाँ से पानी यहाँ तक आता है और राधा कृष्ण मंदिर के पास यानी सबसे पहले सेंट पॉल स्कूल है, सेंट पॉल स्कूल के पास वाली गली से ये निकलता पानी और पूरा यहाँ से फिर एक किलोमीटर तक आगे पानी जाता है। पूरे मकान भर चुके हैं, खेत भर चुके हैं।
इस इसका मतलब निकासी का क्या कोई योजना है आपकी निगाह क्या ये सरकार अगर ये करे तो ये पानी की निकासी हो सकती है?
निकासी निकासी की योजना मेन मेन सड़क है जो शिवकर रोड जा रही है, उसके ऊपर यदि खाड़ा बनाया जाए, नाला बनाया जाए तो उसके अंदर समाधान हो सकता है पानी का, बाकी कोई समाधान नहीं इसका।
ये तमाशा है साहेबों का। हम जनता को तालियां बजानी है, उनका हौसला बढ़ाना है ताकि उनकी हिम्मत बढ़े और वो खुद इन सड़कों पर चले, क्योंकि यहाँ सड़कें रातों रात भी बनती है। बशर्ते इन साहिबों का कोई बड़ा साहेब आना चाहिए। जैसे महामहिम राज्यपाल आए तो रात भर में सड़क बना दी गई, लेकिन लोगों का क्या है, इनके लिए थोड़ी सुविधाएं हैं, ये कर भी क्या लेंगे? ज्यादा से ज्यादा धरना दे देंगे, ज्ञापन थमा देंगे, कि सस्पेंड थोड़ी ना करा देंगे। अब बाड़मेर की जमीनी कागजी हाल आप देखिए। नेशनल हाईवे अड़सठ से शिवका रोड पर बाईपास तक कोई सड़क नहीं मिलेगी। सेंट पॉल के प्रथम गेट तक घटिया डामर सड़क का निर्माण करवाया जो टूट गई है। सेंट पॉल के प्रथम गेट से लेकर बाईपास तक कोई सड़क है ही नहीं। ब्रजनगर के कई घरों में घुसा बारिश का पानी, आधे शहर का पानी सड़क पर नदी के रूप में बह रहा है। सड़क पर गहरे गड्ढे हो गए हैं।
लोगों के घरों में दरारें आने से भारी आर्थिक नुकसान उठाना पड़ रहा है। अनेक बड़ी बड़ी स्कूलें यथा Saint Paul senior secondary school, Ganesh Vidya Mandir senior secondary विद्यालय, अजीम प्रेमजी स्कूल, राजपेस्ट आवासीय कॉलोनी, स्वर्गीय तनसिंह गैरेज सहित अनेक बड़े मॉल इस सड़क पर है। जमीन पर हो चुके बाड़मेर के बुरे हाल के बाद कागजों में भी बाड़मेर की जमीनी बर्बाद चिल्ला चिल्ला कर रो रही है, लेकिन कोई सुनने वाला ही नहीं है। लगता है कि साहेब अपने बंगले में बैठकर बारिश का मजा लेते हुए ये कह रहे हो कि वाह क्या बात है, गरम गरम चाय, साथ में पकौड़े और बारिश का आनंद। बाड़मेर की तो बात ही कुछ और है, क्योंकि उनको अपने बंगले से ना तो जनता का दर्द दिख रहा होगा और ना ही उधड़ी हुई सड़क, ना ही लोगों के टूटते मकान और ना ही नदियां बनती सड़कें। सवाल ये भी है कि रविंद्र सिंह भाटी, हरीश चौधरी और उम्मीदाराम बेनीवाल क्या इन्हीं सड़कों पर आंदोलन करेंगे? बाड़मेर से संवाददाता दादूराम के साथ खेताराम ब्रजवाल की रिपोर्ट।